अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my kitchen. आज मैं आपके साथ दही मसाला भिंडी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। अगर भिंडी आपकी भी फेवरेट है तो आप इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें। आप इसे चावल या रोटी के साथ भी खा सकते हैं। दोस्तों, आपसे मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। DahiBhindi masala बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम इस तरह फ्रेश भिंडी ली है। एक बड़े साइज़ का प्याज चॉप किया हुआ, एक मीडियम साइज़ का टमाटर रफली चॉप किया हुआ और 150 ग्राम फ्रेश दही लेंगे। सबसे पहले हम भिंडी को कट कर लेंगे। भिंडी के इस हेड और टेल को हम कट कर लेंगे और बीच में से एक हल्का सा चीरा लगा लेंगे ताकि हम ये देख सकें कि कहीं कोई इसमें कीड़ा ना लगा हो। अगर आपकी भिंडी ज़्यादा लंबी है तो आप बीच में से इसे दो पीसेस में कट कर लें। इसी तरह हम सारी भिंडी को कट कर लेंगे। हमने सारी भिंडी को कट कर लिया है। चलिए अब हम सब्ज़ी बनाने के प्रोसेस की तरफ चलते हैं। दही में हम 1/4 टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और 1 टीस्पून धनिया पाउडर और 1 टेबल स्पून भर के बेसन डालेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे से दही के साथ मिक्स कर लेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स रहने ना पाएँ, इस तरह हम इसे मिक्स कर लेंगे। पैन गरम हो चुका है। जब पैन अच्छे से गरम हो तभी इसमें भिंडी को डालें, वरना भिंडी जो है वो लेस छोड़ने लगेगी। अभी हम इसमें 1 टेबलस्पून तेल डालेंगे और चम्मच से भिंडी को इस तरह थोड़ा सा चलाएंगे ताकि तेल जो है सारी भिंडियों पे अच्छे से अप्लाई हो जाए। जब हम इसमें मसाले डालें तो सारे मसाले भिंडी पे अच्छे से अप्लाई हो जाए। अभी हम इसमें 1/4 टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और 1 टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे और भिंडी के साथ इन मसालों को अच्छे से मिलाएंगे और भिंडी को मसालों के साथ अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि भिंडी अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। आप देख सकते हैं भिंडी का कलर चेंज हो चुका है, भिंडी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इस मोमेंट पे हम रफली चॉप किए हुए टमाटर इसमें ऐड करेंगे। टमाटरों को भिंडी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें आधा टीस्पून नमक डालेंगे। नमक को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम भिंडी को ढक के लो फ्लेम पे 90% भिंडी कुक होने तक ऐसे ही छोड़ देंगे। अभी हम लीड को हटाएंगे। भिंडी 90% तक कुक हो चुकी है।
कढ़ाई को मीडियम टू लो फ्लेम पे रखा है। अभी हम इसमें 1 टेबलस्पून तेल डालेंगे और जैसे ही तेल गर्म होता है हम इसमें आधा टीस्पून जीरा और आधा टीस्पून क्रश किया हुआ धनिया डालेंगे। और जैसे ही दोनों चटकते हैं, 2 हरी मिर्च जिन्हें हमने बीच में से कट कर लिया है, इन्हें डालकर हल्का सा चलाएंगे। और इसके बाद हम बारीक चॉप किया हुआ प्याज इसमें ऐड कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे प्याज को गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज को मीडियम फ्लेम पे फ्राई करते हुए लगभग 3 मिनट पूरे हो चुके हैं। प्याज का अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। अभी मैं इसमें 1 टीस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूंगी और इसे 30 से 40 सेकंड के लिए अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक फ्राई कर लूँगी। हमने जो दही में सूखे मसालों को अच्छे से मिक्स करके रखा था, अभी हम इसमें वो डाल देंगे और दही को मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए घी अलग होने तक फ्राई कर लेंगे। दही को हमने मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए 3 से 4 मिनट के लिए पका लिया है। आप देख सकते हैं दही से घी अलग हो चुका है। अभी मैं इसमें आधा गिलास से भी कम पानी ऐड करूंगी और मसाले को पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और आधा टीस्पून अभी मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। ध्यान रहे, जब हमने भिंडी को बनाया था उसमें भी हमने आधा टीस्पून नमक ऐड किया था। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। अभी हमने जो भिंडी को फ्राई करके रखा था उसे इसमें डाल देंगे और भिंडी को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और भिंडी को लीड लगा के मीडियम टू लो फ्लेम पे 2 से 3 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सारे मसाले भिंडी में अच्छे से जज्ब हो जाएं। तो चलें अभी हम लीड को हटा देंगे। तो लीजिए, हमारा DahiMasalaBhindi बनके रेडी हो चुका है। अगर भिंडी आपकी भी फेवरेट है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही मज़ेदार बनती है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों और फैमिली में शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करें। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी रेसिपी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।